हेलो दोस्तों, वेलकम और welcome back to my channel, जहां हम बात करते हैं मेकअप, ब्यूटी, ट्रेंडिंग फैशन और मम्मी टॉक की। आज की वीडियो एक बार फिर से मैं लेके आई हूँ प्रेग्नेंट औरतों के लिए। जी हाँ, जिन्होंने अभी अभी कंसीव किया है या फिर आप कह सकते हैं जिनका अभी फर्स्ट ट्राइमेस्टर है, वो कौन सी गलती है जो आपको नहीं करनी है या फिर वो कौन सी सावधानियाँ हैं जो आपको बरतनी है।
तो अगर आप
देखिए, ये बात सच है कि एक औरत जो होती है या एक लड़की जो होती है अपनी पूरी ज़िंदगी में खुद का इतना ख्याल कभी नहीं रखती है जितना वो इस दौरान रखती है। ये जो नौ महीने का समय होता है ना, इस टाइम पे आपके अंदर बहुत सारे बदलाव आ रहे होते हैं, कुछ हार्मोनल चेंजेस आ रहे होते हैं, कुछ आपको देखिए मिक्स सा सब कुछ होता है। एक तो अगर आपने प्लान किया है तो एक खुशी होती है, प्लस आने वाले टाइम को कैसे फेस करेंगी उसका तनाव भी होता है।
हाँ, ये
सच है कि प्रेगनेंसी जो होती है ना, वो जर्नी बहुत खूबसूरत होती है, क्योंकि इस टाइम पे ना आप पूरे घर में सबके लाडले रहते हैं, हर कोई आपका ख्याल रखता है, आपसे प्यार करता है और कोशिश करता है कि आपकी आपको कोई किसी चीज़ की फ़िक्र ना हो, कमी ना हो, तनाव ना हो। और ये अच्छी चीज़ है अगर आप एक बहुत ही हैप्पी फैमिली में हैं या आपके आसपास बहुत ही पॉजिटिव वाइब्स वाले लोग हैं, एक पॉजिटिव ऑरा है, तो ये आपके लिए और आपके होने वाले बच्चे के लिए बहुत ही अच्छी बात है। तो आज की वीडियो में मैं बात करूँगी वो कुछ ऐसी सावधानियों की जिसको आपको बरतना पड़ेगा ताकि आपकी प्रेगनेंसी जर्नी बहुत अच्छी रहे।
कुछ
तो स्टार्टिंग के तीन महीने में इन सावधानियों को बिल्कुल अच्छे से आप ध्यान रखें, कहीं नोट कर लें कि ये गलती आपसे नहीं होनी चाहिए, ये सावधानियां आपको रखनी ही हैं। तो सबसे पहली सावधानी अगर आपको जो बरतनी है वो मैं कहूँगी कि हैवी एक्सरसाइज आपको इस दौरान स्टार्टिंग के तीन महीने बिल्कुल भी नहीं करना है। हैवी एक्सरसाइज से मेरा मतलब है कि आप बहुत सारे लोगों को मैंने देखा है जिम जाते हैं या फिर वो जो पिछली लाइफ जीते आ रहे हैं अपनी एक्सरसाइज करना, रनिंग करना या फिर इंटेंस जो हाई इंटेंस वाली एक्सरसाइज होती है, और डंबल उठाना, वेट लिफ्टिंग, ये सारी चीज़ें आपको बिल्कुल नहीं करनी है। लेकिन इसका मतलब नहीं है कि आपको एक्सरसाइज ही नहीं करनी है। देखिए, अगर आपको कोई मेडिकल इशू है, डॉक्टर ने मना कर रखा है, तो बिल्कुल आपको स्किप कर सकते हैं, बिल्कुल भी एक्सरसाइज मत करिए। लेकिन अगर बेड रेस्ट है तब भी आप ये कर सकते हैं। लेकिन अगर आपको कोई मेडिकल इशू नहीं है तो आप अपने डॉक्टर से पूछ सकते हैं। और आप अगर एक्सरसाइज नहीं कर रहे हैं तो आप थोड़ा बहुत वॉक करिए। थोड़ा बहुत से मेरा मतलब है कि थर्टी मिनट्स या फोर्टी मिनट्स आप वॉक करते रहिए। वॉक करेंगे ना तो आपको इस आपकी स्टेमिना अच्छी होगी, प्लस ना आप हेल्दी रहेंगे ना तो आपके बच्चे के लिए बहुत अच्छा होगा, ऑक्सीजन प्रॉपर जाएगा। तो आप योगा कर सकते हैं, वॉक कर सकते हैं।
बट बहुत हैवी एक्सरसाइज या जिम जाके हाई इंटेंस एक्सरसाइज करने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, इस बात का बिल्कुल ख्याल रखना है।
देखिए
चलना फिरना बिल्कुल मैं मना नहीं कर रही हूँ कि आप एक जगह बैठ जाइए, लेकिन बहुत ज़्यादा उछल कूद, चलने और उछल कूद में बहुत फ़र्क होता है, तो उछल कूद नहीं करना है। हड़बड़ हड़बड़ सी मैंने देखा है सीढ़ी चढ़ रही हैं, उतर रही हैं, देखिए थोड़ा सा अपना ख्याल रखिए। मैंने देखा है बहुत सारी केयरलेस गर्ल्स जो होती हैं जिन्होंने अपना ख्याल कभी नहीं रखा होता है ना, लेकिन प्रेगनेंसी की का जो टाइम होता है ना उस टाइम पे वो भी अपना ख्याल रखते हैं, क्योंकि वो अपना नहीं, अपने साथ अपने बच्चे का जो आने वाला आपका बेबी है ना, आप उसका ख्याल रखते हैं। तो आपको इन चीज़ों का ख्याल रखना है कि हड़बड़ी में नहीं चलना है, बहुत ज़्यादा ऊंच नीच वाली जगह पे नहीं जाना है, जैसे ऐसी जगह नहीं जहाँ आपको झटका लगे, ठीक है, तो ऐसी जगह आपको नहीं जाना है। अपने चलने फिरने उठने बैठने में थोड़ा सा इन चीज़ों का सावधानी बरतनी पड़ेगी। तो दूसरी सावधानी आपको जो बरतनी है वो है अल्कोहल और स्मोकिंग बिल्कुल भी नहीं करना है।
अब हम
अगर आप करते, अगर आप नहीं करते हैं तो ये बहुत ही अच्छी बात है आपके लिए भी और आपके बच्चे के लिए भी। लेकिन अगर आप एडिक्टेड हैं, आप करते हैं स्मोकिंग और अल्कोहलिक हैं आप, तो बिल्कुल छोड़ दीजिए। एटलीस्ट नौ महीने के लिए तो छोड़ दीजिए। मैं तो कह रही हूँ पूरी ज़िंदगी के लिए छोड़ दो, ये कोई अच्छी चीज़ नहीं होती है। लेकिन प्रेगनेंसी के टाइम पे तो बिल्कुल आपको अल्कोहल और स्मोकिंग नहीं करना है। इससे आपको लंग्स की प्रॉब्लम हो सकती है और आपके बच्चे के हेल्थ के लिए ये बहुत ही ख़तरनाक होता है। तो आपको बिल्कुल अल्कोहल और स्मोकिंग नहीं करना है। तीसरी बात मैं कर रही हूँ चाय लवर के लिए, कॉफ़ी लवर्स के लिए। देखिए जो कैफ़ीन का इंटेक आप करते हैं ना, वो आपके लिए और आपके बच्चे के लिए ख़तरनाक होता है। तो मैं ये नहीं कह रही हूँ कि आप चाय को या कॉफ़ी को बिल्कुल क्विट कर दें, जी नहीं, बिल्कुल छोड़ने के लिए नहीं कह रही हूँ। आप दिन में एक से दो, मैं फिर से कह रही हूँ, एक से दो सिर्फ आप चाय या कॉफ़ी ले सकते हैं। इससे ज़्यादा अगर आप लेते हैं तो धीरे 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 कम करके और छोड़ दीजिए। एकदम नहीं अगर छूट रहा है तो कोई बात नहीं, एक से दो आप कॉफ़ी या चाय ले सकते हैं। और कोशिश करिए कि शुगर फ्री लें, मतलब चीनी कम लें या मीठा थोड़ा कम ही खाएं, क्योंकि प्रेगनेंसी के टाइम पे ना डायबिटीज़ होने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं और बीपी बढ़ने का चांसेस भी बहुत होता है। तो डायबिटीज़ और बीपी दोनों ही आपके बच्चे के लिए ख़तरनाक है और आपकी प्रेगनेंसी के लिए ख़तरनाक है। तो आप कोशिश करिए कि शुगर थोड़ा कम करते हैं। अब हम बात करते हैं नेक्स्ट। तो देखिए नेक्स्ट चीज़ की अगर मैं बात करूँगी तो वो है तनाव मुक्त रहना। जी हाँ, मैंने देखा है कि प्रेगनेंसी के टाइम पे ना वैसे तो खुद ही अगर कोई कुछ नहीं भी बोल रहा है तो खुद भी इंसान बहुत ज़्यादा सोचने लगता है कि बच्चे को लेके, अपने भविष्य को लेके और बहुत सारी चीज़ें। तो इन चीज़ों से पैनिक करने की ज़रूरत नहीं है, बहुत ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। भगवान ने देखिए अगर आपने प्लान किया है तो फिर तो बिल्कुल ही टेंशन नहीं लेना है, क्योंकि जो होता है अच्छे के लिए होता है। और ये सोचना कि मैं कैसे संभालूंगी, कैसे क्या होगा, माँ कैसे बनूंगी, बच्चा पाल पाऊँगी कि नहीं, कैसे, बहुत सारी चीज़ें आती हैं दिमाग में। बट मैं अपने एक्सपीरियंस की बात करूँ ना, मैं अपनी लाइफ में बहुत ज़्यादा झल्ली रही हूँ, बहुत ही ज़्यादा झल्ली। लेकिन हाँ ठीक है, जब जिम्मेदारी आई तो सब कुछ हो गया, नॉर्मल हो गया। अब मेरा बेबी दो साल का होने वाला है तो ठीक है, इतना चल जाता है। चीज़ें नॉर्मलाइज रखोगे, नॉर्मल सोचोगे तो नॉर्मली सारी चीज़ें होती जाती हैं। और बहुत टेंशन लोगे तो हाँ वो आपके लिए और आपके बच्चे के लिए ख़तरनाक हो सकता है। बहुत ज़्यादा तनाव लोगे ना तो आपके बीपी की प्रॉब्लम बढ़ेगी और चिंता जो होती है ना वो शुगर भी बढ़ाती है। तो इन चीज़ों से दूर रहना है तो तनाव से दूर रहो। ये हुई आपकी टेंशन। अगर आपकी फैमिली में कोई टेंशन है, देखिए हर घर में होती है, मैं ये नहीं कह रही हूँ नौ महीने आपके घर में बहुत ही खुशी वाला ही माहौल रहेगा या घर में बिल्कुल भी चू चपाट नहीं होगा, ऐसा नहीं होता। कई बार हस्बैंड से हो जाता है, कई बार आपके मूड स्विंग्स की वजह से भी प्रॉब्लम आती है और घर में दो चार लोग हैं तो हो ही जाती है प्रॉब्लम। तो उन चीज़ों को बहुत ज़्यादा यहाँ मत रखो, ठीक है, फैमिली है, हो जाती है। और अगर बहुत ही ज़्यादा लड़ाई झगड़े वाला माहौल है तो कोशिश करिए वहाँ से कुछ दिनों के लिए अलग हो जाइए। अगर वहाँ से अलग नहीं हो सकते हैं तो मेडिटेशन करिए, योगा करिए, म्यूज़िक सुन सकते हैं, अच्छी बुक्स आप पढ़ सकते हैं।
करिए
किसी भी चीज़ को इतना हावी नहीं होने देना है खुद पे। नेक्स्ट चीज़ की अगर मैं बात करूँगी तो वो सावधानी है कि मैंने देखा है कि थोड़ी बहुत भी प्रॉब्लम होती है ना तो अपने मन से लोग दवाइयाँ ले लेते हैं। ये वाली जो गलती है ये आपको बिल्कुल नहीं करना है। चाहे आपको नॉर्मल फीवर है, कोल्ड है, कोई भी प्रॉब्लम है ना, तो आपको अपने मन से मेडिकल से दवाई लेके डॉक्टर बनने की ज़रूरत नहीं है। कोई भी दवाई अगर कोई दे भी रहा है ना तो आप जब तक अपने डॉक्टर से नहीं पूछ लें आप कोई भी दवाई ना खाएं। इसकी वजह से मिसकैरेज के चांसेस बढ़ जाते हैं। कई बार ना फीवर की दवाई जो होती है वो बहुत हार्ड होती है, तो वो अगर आप खाते हैं, गर्म तासीर होती है, तो उससे भी मिसकैरेज के चांसेस होते हैं। तो मैं नहीं चाहूँगी कि आपकी प्रेगनेंसी में कोई भी प्रॉब्लम आए। और कई बार कुछ दवाइयाँ होती हैं मिसकैरेज नहीं करती हैं लेकिन बच्चे के विकास को रोक देती हैं। तो इस तरीके से ना अपने मन से डॉक्टर बनना छोड़ दीजिए एटलीस्ट इन नौ महीनों में, ठीक है। तो अपने मन से दवाइयाँ ना लें, अपने डॉक्टर से ज़रूर बात करें। अगर आपको कोई भी बीमारी है, कोई भी प्रॉब्लम है, तो वो खुद आपको डॉक्टर जो है वो प्रेगनेंसी के टाइम वाली कुछ दवाइयाँ सजेस्ट कर देंगे, आपको वो दवाई लेनी है। नेक्स्ट मैं बात करूँ तो वो है आपका डाइट। और डाइट जो है ना ये बहुत ही अहम भूमिका निभाता है। मैंने देखा है कि प्रेगनेंसी के टाइम पे क्या होता है ना, कई बार औरतें काम-काज में लग जाती हैं। देखिए, ऐसा तो होता नहीं कि प्रेग्नेंट होते ही आपको बिल्कुल महारानियों वाला ट्रीटमेंट दिया जाता है कि नहीं अब तुम बैठे रहो, तुमको कुछ काम नहीं करना है, सिर्फ खाओ पियो एंजॉय करो। जी नहीं, ऐसा नहीं होता है, क्योंकि आप औरत हैं, घर की बहू हैं, जो भी हैं, तो घर का ख्याल तो आपको रखना पड़ेगा, घर वालों का ख्याल रखना पड़ेगा। एक दो दिन हो सकता है आपको महारानी वाला, वाला ट्रीटमेंट मिल जाए, लेकिन नहीं, एट द एंड आपको काम तो करना पड़ेगा। तो कई बार मैंने देखा है कि गुस्से में अक्सर पति से झगड़ा हो गया, सास से झगड़ा हो गया, ननद से झगड़ा हो गया, तो खाना छोड़ दिया, ठीक है, या फिर काम में बिज़ी हो गए हैं तो खाना छोड़ दिया, या फिर ब्रेकफास्ट को स्किप कर दिया, चलो लंच करेंगे, लंच स्किप कर दिया, शाम वाला नाश्ता नहीं किया। तो ये गलती आप मत करो, क्योंकि ये आप अपने साथ गलत नहीं कर रहे हो, अपने होने वाले बच्चे के साथ गलत कर रहे हो। और मैं बार बार यही कहती हूँ कि देखिए, अगर बच्चे के बच्चे का विकास सही से नहीं हुआ या खुदा ना खास्ता कोई भी प्रॉब्लम उसको हो गई ना, तो जीवन भर झेलना आपको है। तो कोशिश करिए, ठीक है, लड़ाई झगड़ा अपनी जगह है, खाना आपको टाइम से लेना है, अपना डाइट अच्छे से लेना है। जो भी डॉक्टर ने आपको बोला है, जो जो चीज़ें खाने के लिए, जैसे आयरन रिच जो फूड होते हैं और हरी सब्जियां जो होती हैं, तो जो जो भी डॉक्टर ने कहा है, प्लस अपने फ्रूट्स डेली एक फल ज़रूर लें, सीजनल जो भी इस जो भी सीज़न है, सीजनल जो फ्रूट मिलता है सस्ते मिल जाते हैं, बहुत महंगे महंगे फल खाने के लिए नहीं कह रही हूँ, लेकिन आपको अपना एक जो डाइट चार्ट बना हुआ है, जो भी डॉक्टर ने आपको बताया है ना, उस चीज़ को फॉलो करना है। और अपना एक भी मील जो है ना, एक भी खाने को स्किप नहीं करना है। सुबह नाश्ता ज़रूर करना है, दोपहर में खाना सही से खाना है, शाम वाला नाश्ता करना ही है और रात को खाना खाना ही है, ठीक है। बहुत ज़्यादा खाने के लिए नहीं कह रही हूँ, लेकिन जितना डाइट में है मेंशन, जितनी ज़रूरत है आपके शरीर को, आपके बच्चे की ग्रोथ के लिए, उतना आपको खाना ही है। नेक्स्ट अगर चीज़ की मैं बात करूँ तो वो होता है पानी का इंटेक। मैंने देखा है बहुत सारी औरतें खाना तो खा लेंगी लेकिन पानी को स्किप कर देती हैं। यार पानी बहुत ही इम्पॉर्टेंट होता है आपके शरीर के लिए, चाहे आप प्रेग्नेंट हैं या नहीं हैं, तो पानी का इंटेक भी प्रॉपर लेना है। तीन से चार लीटर पानी आपकी बॉडी में जाना चाहिए, डिहाइड्रेट बॉडी नहीं होनी चाहिए, और उससे आपका बच्चा भी अच्छे से ग्रो कर पाएगा, प्लस आपकी बॉडी जो है वो मॉइस्चराइज रहेगी, हाइड्रेटेड रहेगी, ठीक है, मॉइस्चराइज तो क्या, हाइड्रेटेड रहेगी, डिहाइड्रेट नहीं होगी, तो आपके और आपके बच्चे के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। तो ये कुछ सावधानियां हैं, कुछ बातें हैं जो आपको यहाँ रखनी है और इनको फॉलो करना है। स्टार्टिंग के तीन महीने ये गलतियाँ आपसे बिल्कुल नहीं होनी चाहिए। उसके बाद तीन महीने बाद अगर आप ये करने लगेंगे ना, तो ये आपके रूटीन में आ जाएगा और इस चीज़ को आप आराम से फॉलो करेंगे पूरे नौ महीने तक। तो उम्मीद करती हूँ वीडियो अच्छी लगे, इन्फॉर्मेटिव लगी हो। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर कमेंट करिए। ऐसे बहुत सारे इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।